आज हम बनाएँगे आलू पूरी का नाश्ता तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। मैं हूँ वर्षा, मेरी varsha's kitchen में आप सभी का स्वागत है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, पसंद आए तो लाइक शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कप gehu ka aata छलनी में डालकर पहले हम छान लेते हैं। तो इस तरह से आटा मैंने छान लिया है और अब आधा कप आटा और ले लेते हैं तो उसे भी हम छान कर ही इसमें डाल लेते हैं और साथ में तीन उबले हुए आलू लिए हैं। अब आलू को मीडियम होल की तरफ़ से हम कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहो तो इसको मैश भी कर सकते हो, पर मैंने सभी आलू को इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। एक इंच अदरक कद्दूकस किया हुआ, दो हरी मिर्च और तीन से चार चम्मच बारीक कटा हरा धनिया इसमें डालेंगे। आधा चम्मच इसमें chaat masala डाल लेते हैं और थोड़ी सी हींग डालेंगे। एक छोटा चम्मच नमक डाल लेते हैं, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच हल्दी कलर के लिए तीन चम्मच ऑयल डाल लेंगे, जिससे हमारी पूरी खस्ता करारी बन के तैयार होंगी। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और पूरी जैसा आटा इसका गूंद के तैयार कर लेंगे। तो देखिए आलू के मॉइस्चर से मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक दो चम्मच गुनगुना पानी इसमें डालेंगे, जिससे आटा हमारा बढ़िया बन के तैयार होगा और पानी डालकर अच्छे से गूंदते हुए आटे को मैंने इस तरह से गूंद के रेडी कर लिया है। दस मिनट रेस्ट पे छोड़ेंगे और दस मिनट बाद आटे को एक बार अच्छे से मसल लेंगे और एक बड़ी साइज़ की लोई तोड़ लेते हैं और इसे चकले पर रखकर इस तरह से गोल घुमाएँगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया था, इसको अच्छे से गोल घुमाते हुए हम इसकी लोइयाँ काट लेंगे। साइज़ अपने अकॉर्डिंग छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो लोई काटने के बाद अब इसकी हम थोड़ी छोटी छोटी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरह से मैंने लोई बना
इस तरह से लोई मैंने बना ली है, अब इसे हम बेल लेते हैं।
आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करके ज़रूर बताया करें। और पूरी को फ्राई करने के लिए डाल देते हैं, हल्के हाथों से इसको प्रेस करेंगे, जावे या करची से पलट लेते हैं और अलटते पलटते हुए गोल्डन क्रिस्पी होने तक पूरी को सेक लेंगे। तो नाश्ते के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। और इसी तरह से बाकी की दोनों पूरी अभी डाल ली, अच्छे से सेक कर इन्हें भी प्लेट में निकाल लेंगे।